कि अब मेरे दर्सकों को निर्णे ये लेना है कि आपने जमाण से है आपने मंशीन लेनी कौण सी है टाइब की जो इंडियान मेनुफेक्चरी है वह लेनी है या इस तरह की जो चाइना मेनुफेक्चर वह लेनी है अब इसके एक वार गिराई रिये, इसके यह ठुकड़े हैं, और मज़े वाड़ी बात यह है, कि इसके भी ओर भी ठुकड़े, अगर आप यहूं मारना यह हो गया इसका एक और अब बात यहां आती है, कि आपको यह लगेगा कि मैंने कुछ बैद बाह व किया तो आपने इसको एक वार और गिराते हैं इस वार गिराते हैं इस लोए पे और फिर देखते हैं क्या कुछ होता है तो भाई यह है इसकी सॉलिड नमस्कार किसान साथ यह मैं उस संदीप आपके लिए लेकर महत्वपन वीडियो वीडियो में जैसे कि आप मेरे पीछे देख पारें चाफ कटर के अलग-लग मोडल हैं और चाफ कटर के साथ हैं इंजन मोटर और आटा चकी यहन की मल्टी वो सब इसी फिक्ट्री में बनते हैं बनते हुए भी आपको दिखाएंगे कि कैसे बनते हैं क्योंकि आपने यूटूब के इतियास में यह पहली वीडियो आपके लिए होगी जो कि इतने हरे चारे को काट के भी दिखाएंगे और मशीनों को बनने का जो मटीरियल है वो भ य幹u ले और की बोडी की बात करूं यह सारे चीजी हैं आपको मैं का यूभी में बनतियों दिखाउंगा जो साथ इन मशीनों से संबंद चायाने थिकें हैं चाहते हैं उनके लिए वीडियो मैथ तब होगा तो वीडियो में जैसे कि आप देख पार हैं यह सारे मोडल वहां तक जैसे हैं लेकिन उन्हों में फरय की हुई है इस मौडल में और यहां इंजन पीछे हराचारा भी दिखा दें क्योंकि यह सारा हराचारा हमने नहीं मशीनों से काटना है जैसे कि आप देख पारें मक्का बर्सीम दान की पराड़ी आगे गन्ना एक उसके बाद फिर मक्का और फिर पीछे बास और लास्ट कॉर्णर में पड़ी है सैतूत यान की तूत की है अगर यह कहूं कि साथ यह कोटन की लकडियों काटना होगा अब बात यह आती है कि आज मैं हूं कहां अगर आप यह मशीन लेना चाहें तो कहां से लें कैसे लिए तो उसके लिए सारी जानकारी में ब्रदर उपलब्द करवाएंगे जिनकी हम फेक्टरी में यहां पहु को भी दिखाएंगे कि इसने कैसा करें कि तो स्वागते सर आपको मेरे दर्सकों को आप थोड़ा बता दीजिए आपकी जो मशीने हैं क्योंकि ऐसी मशीने चाहिना की बहुत आती है आप वाली मशीनों मेंसा क्या है कि औरों से अलग है कुछ हट के है संदीब भाई मैं के जागा पर यह पाइप होता है है उसमें यह पाईप है और हमने जो रोलर त्यार किए हैं उम अर वह हंपार हैं लुक्य लारा अच्चा है your में CT आप जाता है इसको ना लोहे पे बिखाएंगे इसको या से ले ले लेते हैं कि यह देखो ये लोहे को भी और गुझूजने इसको कोई फरक नहीं पड़ता है स्बाइब कि धार नहीं में räärा देखो जब लोही को एक काट सकता है तो यह थीग के अगए अप स्प्रिंग स्टील की प्लाइब के फिर लेड़ने दोनों तर्फ दार लगी हुई है तो यह आपकी लकडी तक काड़ देंगी अगर आप हरा चारा सूखा चारा काड़ते हो यह आपके डेड़ दो साल तक कहीं नहीं जाएंगी आपको बदल नहीं पड़ेंगे इतनी इनकी लाइप है और जो मिशीन में हमने करने की जरूरत नहीं पड़ती है जब तक आपके मशीन आपको इसमें ग्रीज करना पड़ेंगे और जो तीसरी बात है इसमें आपके नीचे जो गेर पड़ेंगे मिशीन के जो चैना वाली होती है ना उसकी जही सर आप यहां से पहचान कर सकते हैं कि उसके जो गेर होते हैं जो जह वाली गरारी होती है जह होती है कास्टिंग की मानों जह तूट जाती है गिस जाती है जो हम डालते है उसमें जह स्टील की है सर ठीक है जह स्टील की गरार चाहिनावाली भी मेरे को पकड़ा दो यह तोड़ी विवास्तों में बात सही है यह जैसे मैं केमरा मेंन से कहूंगा यह तूट गई है और हम अभी संतुष्ट नहीं है फिर आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ रहेगा तो अब यह चाहिनावाली तो मशीन हमाती है न वह अब मेरे दर्सकों को निर्ने ये लेना है कि आपने मसीन लेनी कौन सी है बाई इस टाइप की जो सॉलिड है जो इंडियन मेनुफिक्चर है वो लेनी है अब इसके एक वार गिरा है तो मज़ेवाले बात यह है कि इसके उवर भी तुकड़े अगर आक यूं आ वह उगया और आप यह आतु है कि आपको यूं लगे गा कि मैंने कुछ बैद भाउ किय है तो हमने इसको एक वार और गिरा तो एकवार तो उमीद यह करता हूं की मसीन से संबंधी आपको वह यह बटाओ कि मसीन की जो घ्रारियां है वह कितनी मजबूत है तो सरभ अपने यह बताओ कि जैसे आपने इसमें इंजिन लगा रखा है इसमें मोटर लगा रखे नहीं दोनों में डिफ्रेंस क्या रहेगा किसान को सस्टी कौण सी रहेगी झिसमें किसान अपनी सुपधाग से जा तो अगर उसके पास बिजली है तो बिजली से चला सकता है यह गया ओओ जहां पे बिजली नहीं है वहां पे वह इंजन से काम ले सकता है और इसकी खासियत यह है कि जो चैना वाली होती है उसमें कस्टमर को अठाइसो आर्पीम वाली मोटर लगेगी और यह डेड़ एच्पी सही आपका काम कर देगी आपकी भिजली की कम होगी और सस्ती भी आएगी और आपके यह मोटर बाद में भी काम आती रहेगी यान कि हम चाइना वाड़े लेते हैं तो में तीन एच्पी की मोटर लेने पड़ेगी और अगर यह लेते हैं तो में डेट एच्पी की मोटर लेने पड़ेगी चाइना वाड़े में एठाइसो आर्प्यम रहेगी और इसमें चाउदासो आर्प्यम रहेगी लाइट की और चारे का साइस छोटागी कर सकते हैं बड़ा भीर और पर चैप मुझा बना गयर लगा हुए लोड़ा उन्नाुए जिसमें आप आप पीछे देख रहे हो आपके मिशीन में इसमें हमने चक्की की अटाइचमेंट दे रखी है मानो एक ही मिशीन से अगर आपने दोनों काम करने हैं इसमें आप चक्की भी चला सकते हो और मिशीन भी चला सकते हो एक मिशीन से दोनों काम हो सकते हैं चक्की में आपको यह सार आपको आज हम लाई भी करके रखाएं तो सर अगली आपकी जो मशीने हैं इस मशीनों में क्या कुछ अलग हैं क्योंकि इन में उपर का जो बोड़ी स्टेक्टर वह भी बड़ी है तो यह उनसे कितना ज़्यादा कारें गरेंगे इनकी क्या कुछ गरंटी वरंटी और किमत क्या कुछ रहेंगी सफ़े जो देखरें ज्यात्त जेशे आप शैले ने यही मल्तिपर これ headache ह плох वट द्री का काम करती है और साथ में आपका दल्या भौड़ा भी करती है इसमत पर बना सकते हैं जैसे मक्के का हो गया कहिए गणना हो गया गाशी इसमें आप काट सकते हैं और साइलेज भी बन सकते हैं इसकी सरहना देखो पिसाई की जो शमता है इस मिशीन की यह गंटे में 400 किलो आपका जानवरों का चोकर बना सकती है और इसमें आपको आद लाइब करके दखाएंगे इसमें आप साथ मक्की भी इसको फीड में कनवर्ट कर सकते हो इसमे को चला के कारिया कैसे करेगी इसका रिजल्ट कैसा है तो बढ़े नहीं आप वीडियो में वीडियो लंबा जुरूर हो सकता है लेकिन आपके लिए मैं अतब उनोगा चलिए भाई आप इसको थोड़ा मेरे दर्सकों को चला के भी दिखाएंगे कर दिखाएंगे कर दिखाएंगे कर दिखाएंगे कर दो दिखाएंगे कर दो कर दो कर दो झाल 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 आप पर शुआ जाल शुआ जाल सिनाइन के कुए काम का निये इसकर नहीं न हности से नहीं काटेगा लेकिन अपडा में अपने मशीन की टेस्टिंग कर रहे है कि मसीन की टेस्टिंग कैसी है वदे खेपाए typical आगे जो आफी आप वीडियों में देख बाल है स्य तुystem की लगड़ी अजय कोई टूँआ है साथियों गन्य की क्या किसान को जरूरत रहती है क्योंकि गन्य के उपर का दो इस्षा आता ना उसे अपने काट के पस्वों खलाना होता है में इंजिन में वह सब चीज़े अलग हैं लेकिन उपर का दो स्टेक्टर वह सारा यह कि अब बात ही आते हैं कि यह बड़ी वाड़ी तो मसीने यह कैसे कारे करेंगी उसके लिए हमारे पास यह बड़े वाड़े बटीरियल भी है भी हमारे वो हमारे वाड़े वाड़ी तो मसी खायदा बाता है कर दो कर दो is बड़ के हो जो पनो शर्बब में कर दो जा रगार होग और जादा जा इल्ड़ प्रवड़ गार आदाना हो जाज रहा उल्ड़ जा तो जाज इजाना है कि अग्राइब कि अग्रेट तो कि अग्राइब कि में एक से अग्राइब पर चालोग प्रापक्ट कर दो झालोग झालोग कर दो जो जो पित्व जाना है प्रॉप्राइब और हुआ है अजय है कि अजय है हुआ है अजय है अजय है अजय है और साथियों जैसे का देख पार है यह हर दी है बिलकुल बारिक हर्दी इतनी हाड है जिसे एक सेकेंड में जैसे का आपके सामने इसका रिजल्ट है अब बाकी अगर आप कहें तो मेरे पास यह दूसरे मटीरिल भी पड़े हैं इनको भी मैं चला के दिखा सकता हूं जैसे यह सौफ है और यह जो अपना दूसरे मटीर है तो मैं नहीं मानता कि इनको जरूरत है क्योंकि हल्दी सबसे हाड हमने चला के दिखा दिए तिन हल्की चीजों को दिखा के चलाने के जूरत नहीं है लेकिन कहा कि एक किसान के मन में डाउड रहती है संका रहती है और वो संका यह रहती है कि भाई किसान के घरना यह मिर्च र लेकिन उसको फिर्षना कैसी है वो भी आप इस वीडियो में देखेगी तो बुटा कर देंची आप पागगगगगगगगगगगगगगगगगगग तो साथियों जैसे का आप देख पा रहे हो यह है मिर्ची बिल्कुल त्यार हो चुकी है गर की देशी मिर्च है और यह देखो आपके सामने है इसका रिजल्ट है संदीब पाइ यह देखो जो आप गेर दखा रहे हो यह हमारे अंदर बन रहे हैं देखो मिशीन चलरही है आपके सापने एक एक चीज हमारी फैक्टरी में अंदर त्यार हो रही है यह जो आपने गेर उठाएं यह वही वाले हैं जो त्यार हो रहे हैं जो फैक्टरी के हम अंदर त्यार करते हैं एक एक पार्ट सर मिशीन का जो फैक्टरी के अंदर त्यार होता है और क्वालिटी आप देख सकते हो जो अच्छी क्वालिटी के बनाते हैं ताके बाद में करते हैं जिनका ताम है काटने का और इसके साथ साथ अपने आजी के लिए जे देखो सर जे बलेड होगी जे आगे सारी हो गई जो आगे पूली भी देख रहे हो बो देखो आप पूली उठागे देखो कितने हमारी ना जो फिनिशिंग देखो इसकी कैसी है सारा मशीनिंग होता है जो बी-एम-सी-सी-सी से हम सारी मशीन त्यार करते हैं इसमें मैनूली कुछ नहीं होता है आपको आगे द तियार हो रही है वाड़ी जहां पर त्यार हो रही है मेशीन की और कवर बगारा यहां पर त्यार हो रहे हैं और इसको आप देखोगे सर बाकी चाइना वाली है उनमें यहां पर अच्छी क्वालिटी टाटा की हम जो शीट है वो दूस कर रहे हैं यह गेर बगारा का सारा यह पैक के लाने के लिए आपकी का मटीरियल कमप्लीट आपको इसके प्लिया मिलेगा और यह मिलने के बाद मशीन को कार्टून में डालने के बाद चारों तरफ से धर्मा कॉल सीट लगाने के बाद इसको शाही तरीके से यूँ बंद करनी है और बंद करने की अगली जो स्टेप है उसके बाद यह रहे इस तरह से जैसे कि आप देख पा रहे हूं इसको प्रोपर सील लेगे लोख अगली जो स्कीति है वो यह है लकड की बेटी विस तरह से इसकी चारों तरफ से सेफटी और लकड की बेटी में भी बंद होने के बाद फिर इसके उपर यह बैल्ट लगके त्यार होगा तो साथियों एवन प्रोपर तरीके से आपको यह मसीन मिलने वाड़ी है और घर तक पहुंचने वाड़ी है और हॉम डिलिवरी में बाड़ी है जो साथी लेना चाहें वो दिए गए स्क्रीन पर कॉंटेक्ट नमर दे रखें कंपनी से आप फॉन करके ले सकते हैं अधिक जानकारी ले सकते हैं मशीन की कंपनी की और पैसे की किन्नों चीज की मेरी फूल गरा टिरेंग लो